दोस्तों पीएचपी के डिलीट लेक्चर के अंदर आप में से बहुत सारे यूजर्स को Confirmation box का प्रॉब्लम आ रहा था। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया तो मैंने उनको जनरली एक ही रिप्लाई किया था कि cross check your code. Video काफी पुराना है, I guess 6-7 महीने से ऊपर हो चुके हैं इसको। मैंने देखा कि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे, तो एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, क्यों लोगों को ये Confirmation box नहीं मिल रहा, या फिर जैसा आप देख सकते हो अभी आपको एक कंफर्मेशन मिलता है तो बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है कि ये बॉक्स नहीं आ रहा है, ठीक है, या फिर जिनका ये आ रहा है अगर वो ओके करते हैं तो ये जो alert box है आपका JavaScript का पॉपअप, ये शो नहीं हो रहा किसी का भी। ये मुझे बहुत ज्यादा कमेंट आया है। सो मैंने आपको कहा था कि मैं इसके ऊपर सून वीडियो बना दूंगा। हो सकता है मेरी आवाज आपको आज खराब सुनने को मिले क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब है, that's why मैं आज सिर्फ एक वीडियो बना रहा हूं। सो, आज की वीडियो के अंदर मैं आपके उस डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। एक्चुअली मैंने उस वीडियोस को दोबारा देखा और देखा कि उसमें कहीं ना कहीं छोटे मोटे एक टाइपिंग मिस्टेक हो गए थे, ठीक है, जिसके कारण वर्क नहीं कर रहा है आप लोगों का। समहाउ मेरा कोड चल गया किसी तरीके से, लेकिन कंफर्मेशन मैंने देखा कि मेरा भी वर्क नहीं कर रहा था और वीडियो के अंदर मैंने इसी को देख करके एक्चुअली मैंने ये सोच लिया कि डिलीटेड रिकॉर्ड का ये मैसेज है, लेकिन कंफर्मेशन मेरा काम कर रहा था। तो आज के केस के अंदर मैं आपको दोनों एरर्स को फाइंड आउट करना बताऊंगा और आपका डाउट दूर हो जाएगा और जो लोग इस कोड के ऊपर बहुत लंबे समय से अटके हुए थे वो इसको सही तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। तो अगर आपने पिछली वीडियोस को नहीं देखा है तो मेक श्योर चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाए और उस वीडियोस को भी एक बार जरूर चेक करें और कुछ नए प्लेलिस्ट क्रिएट किए हुए मैंने उसको भी आप देख सकते हो। सो, यहाँ पे मैंने दो फाइलों को ओपन कर रखा है, जिसमें से एक है मेरा डिलीट का कोड और दूसरा है मेरा डिस्प्ले वाला। अब देखिए डिस्प्ले वाले में क्या होगा, हमारे Confirmation box होगा। डिस्प्ले का पेज मेरा करंटली ओपन है, जब डिलीट पे क्लिक करूंगा तो ये Confirmation box आएगा और जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये डिलीट के पेज के ऊपर जाके डिलीट करेगा और आपको एक अलर्ट देगा रिकॉर्ड डिलीटेड। तो पहले तो हम इस वाले की बात करते हैं कि ये आपका क्यों शो नहीं हो रहा। देखिए उस टाइम पे क्या था कि मैं XAMPP का पुराना वर्जन यूज कर रहा था, जो कि मैंने आपको बताया भी था, आप लोगों ने लेटेस्ट डाउनलोड किया होगा, तो उसके कारण थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स आ रहे थे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेक श्योर आप डिलीट के ऊपर on click equals to single quote return पक्का लगाए और चेक डिलीट, ये तो चलो कुछ भी हो सकता है जो आप यहां पे लिखोगे, एक फंक्शन क्रिएट करें और सिंगल कोट को अपने एंड करें। ये यहां पे आप ध्यान से देखें कि कोई भी स्पेलिंग का मिस्टेक आप ना करें, ठीक है, ये चीज आपका होना जरूरी है। उसके बाद यहां पे जो मिस्टेक मैंने फाइंड आउट किया है वो ये है कि मेरे केस में वो नहीं चला तो मैंने कैपिटल सी लगाया था कंफर्म के लिए।
पुराने वर्जन्स में वो सपोर्टेड था, लेकिन आज के टाइम पे आप लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करते हो तो ये बहुत ही केसेस में नहीं चल रहा है। तो मेक श्योर आप कंफर्म का जो सी है वो कैपिटल ना रख करके स्मॉल रखे और सिंगल कोट में चलाए, Confirmation box आपका चल पड़ेगा, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। तो जैसे ही आप सेव करके यहाँ पे आओगे तो डिलीट का Confirmation box आपको मिल जाएगा, बस आपको स्मॉल सी कर देना है। उसके बाद जब आप डिलीट कर दोगे तो रिकॉर्ड डिलीटेड का एक Confirmation box चाहिए आपको, जिसे हम JavaScript का alert box कहते हैं। तो उसके लिए भी कुछ नहीं करना है। मैंने नोटिस किया कि पुरानी वीडियो में समहाउ मुझसे मिस हो गया था, तो मैंने कुछ ऐसा किया हुआ था और एक्चुअली यहाँ पे स्क्रिप्ट की जो स्पेलिंग थी ना वो भी गलत थी। यहाँ पे मेक श्योर आप S C R I P T जो आपने स्टार्ट किया है आप उसी को एंड करें, ठीक है। आप मिस्टेक ना करें, समहाउ मुझसे हो गया था। और ये जो डबल कोट आप देख रहे हो ना, मैंने इस जगह पे लगा दिया, लगाया है। एक्चुअली उस वीडियो में इस जगह पे आ गया, ठीक है। I don't know कैसे, बट वो इस जगह पे लग गया। हो सकता है स्पीड टाइपिंग के चक्कर में वो हो गया हो। तो इस जगह से आप हटा करके लास्ट में लगाएंगे उसको और स्क्रिप्ट की स्पेलिंग सही रखेंगे, S C R I P T, यहां पे भी और यहां पे भी। सिर्फ इतने से काम आपका नहीं बनने वाला। यहां पे आपको लगाना है अलर्ट और ब्रैकेट के अंदर सिंगल कोट, और यहां पे आपको अलर्ट ब्रैकेट आपका सिंगल कोट पहले आपको बंद करना है और आपका ब्रैकेट आपको बंद कर देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको सेव कर लेना है। ये दोनों चेंजेस जैसे ही आप करोगे तो पहले चेंज के कारण आपको Confirmation मिलेगा और दूसरे चेंज के कारण आपको एक JavaScript का alert box देखने को मिलेगा, जो क्या करेगा, आपको एक अलर्ट शो करेगा कि हाँ आपका रिकॉर्ड जो है वो डेटाबेस के टेबल से सक्सेसफुली डिलीट हो चुका है, ठीक है। I don't think कि अब आपको कोई डाउट आना चाहिए और ये बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएगा। सो सॉरी, मेरे टाइपिंग मिस्टेक के कारण आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा और मैंने लोगों को कहा कि क्रॉस चेक करो, हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन मैंने उसको देख करके फाइनली आपको इसको सही करके दे दिया है। अगर इससे आपका सोल्यूशन मिल जाता है तो मेक श्योर कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.